हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज हम Class 9 में Exercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर 6 स्टार्ट करने वाले हैं। क्या है क्वेश्चन 6? Diagonal AC of a Parallelogram ABCD। एक फिगर गिवन है कि इस Parallelogram में AC एक Diagonal है, वो एक्चुअली बाइसेक्ट कर रहा है किसको, एंगल ए को। दैट मीन्स कि भाई ये दोनों Angles एक्चुअली आपस में कैसे हैं, इक्वल हैं। Okay, and then we have to show that it bisects C also, कि भाई ये Diagonal जो सी एंगल है उसको भी क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। ये भी हमें प्रूव करना है और साथ साथ ये दिखाना है कि भाई ये जो A B C D Parallelogram है, Parallelogram गिवन है ऑलरेडी, ये हमें Rhombus प्रूव करना है अगर ये सिचुएशंस प्रूव हो जाती हैं तो। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सिक्स्थ, इसमें Rhombus प्रूव करना है तो ये वैसा सा एक फिगर भी बना लेते हैं, ठीक है। सो <clears throat> इसमें A B C and D, A C एक Diagonal पर काम हमें करना है और गिवन क्या है फ़िलहाल के लिए कि भाई ये जो ए एंगल है वो बाइसेक्ट हो रहा है। सो गिवन में हमारे पास एक तो चीज़ गिवन है भाई A B C D is a Parallelogram, right, and A C bisects, bisects angle A, that is, ऐसा करते हैं यहाँ पर नाम दे देते हैं एंगल 1 एंड एंगल 2। ओके, लिखना कई बार इनकी वजह से थोड़ा सा आसान हो जाता है। सो टू प्रूव, प्रूव क्या करना है वो साफ साफ हमें उसमें दे रखा है वैसे तो, कि भाई ए सी बाइसेक्ट्स एंगल सी, इसको भी हम ऐसा करते हैं कि भाई सी एंगल पर 2 3 और 4 बोल देते हैं। हम अगर ये प्रूव कर देते हैं भाई एंगल 3 और एंगल 4 इक्वल है, दैट मीन्स कि भाई ए सी सी को बाइसेक्ट कर रही है, इसका यही मतलब होगा। सेकंड हमें क्या दिखाना है भाई A B C D is a Rhombus, right. तो देखिए प्रूफ स्टार्ट करते हैं। प्रूफ में हम क्या लेकर चलने वाले हैं, यहाँ पर हम सिंपल सा लॉजिक Lines और एंगल चैप्टर 6 चैप्टर की हेल्प लेने वाले हैं कि भाई दो Lines हैं, दोनों ही पैरेलल हैं और एक ट्रांसवर्सल है, तो उनके जो अल्टरनेट एंगल होंगे वो कैसे होंगे, इक्वल होंगे। तो यहाँ मैं किन अल्टरनेट की बात कर रहा हूँ, 2 एंड 3 की बात कर रहा हूँ। Okay, so since A B C D is a Parallelogram, therefore AB is parallel to CD and AC is a transversal.
ट्रांसवर्सल, राइट। अब ट्रांसवर्सल है तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं, therefore angle 2 is equal to angle 3, है ना। इसको 1 बोल देते हैं। कैसे? बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की वजह से। ऑल्सो अब क्योंकि ये Parallelogram है तो यहाँ पर BC और AD ये दोनों भी क्या होंगी, पैरेलल होंगी, है ना। इस बार हमने इनको पैरेलल माना है, ट्रांसवर्सल वही है, तो अल्टरनेट एंगल तो यहाँ भी तो इक्वल होंगे। और यहाँ अल्टरनेट किसकी बात कर रहे हैं, 1 और 4 की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो मेंशन कर देते हैं भाई BC और AD भी तो पैरेलल होंगे, एंड AC क्या है यहाँ पर, ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, राइट। देयरफॉर कि एंगल 1 और एंगल 4 आपस में कैसे होंगे, इक्वल होंगे, फिर से वही बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल की वजह से, है ना। अब ये देखिए गिवन में हमारे पास जो सिचुएशन है कि 1 2 के इक्वल है, जबकि 2 तो 3 के इक्वल है, है ना, और यहाँ जो 1 है वो 4 के भी इक्वल है और 2 के भी इक्वल है, दोनों ही सिचुएशन आ रही हैं। यानी कि हम बोल सकते हैं कि फ्रॉम गिवन 1 एंड 2 हमारे पास क्या कंडीशन आ गई भाई, एंगल 1, एंगल 2, एंगल 3, एंगल 4, ये चारों ही एंगल आपस में क्या हो गए, इक्वल हो गए, है ना। इसको 3 बोल देते हैं। देयरफॉर अब देखिए चारों ही एंगल इक्वल हैं, तो यहाँ से हम सिर्फ इनकी इक्वलिटी को लिख लें अलग कि एंगल 3 और एंगल 4 इक्वल हो गए, या इम्प्लाइज में बोल दीजिए। अब एंगल 3 और 4 इक्वल होने का मतलब क्या है कि भाई जो AC है वो C को क्या कर रही है, बाइसेक्ट कर रही है, तो हमें वही लिखना है, that is AC bisects angle C, है ना। तो हमने देखिए फर्स्ट पार्ट तो प्रूव कर दिया। अब हमें क्या दिखाना है भाई, ए बी सी डी क्या है, एक Rhombus है। अब सिंपल सा लॉजिक है, देखिए अगर हम यहाँ पर ये जो Parallelogram है, इस Parallelogram के ये जो एडजेसेंट साइड्स हैं इनको हम क्या दिखा दें, इक्वल दिखा दें, तो ऑटोमेटिकली Parallelogram किस में बदल जाएगा, Rhombus में बदल जाएगा ना, साथ वाली साइड। तो हम वही लेकर चलने वाले हैं। देखिए सिंपली हम किस पे काम करेंगे, इस ट्राइंगल ए बी सी पर काम करेंगे। और अगर हम ये दिखा देते हैं कि भाई 2 एंगल क्या है, 4 के इक्वल है, जो कि ऑलरेडी हम यहाँ से देख सकते हैं। देखिए 2 और 4 इक्वल है, कहाँ से, फ्रॉम 3 से। तो एक ट्राइंगल के दो एंगल इक्वल है तो उनकी जो अपोजिट साइड्स होंगी वो भी आपस में कैसी होंगी, इक्वल। तो वही लॉजिक हम करने वाले हैं, यानी कि अब हम ट्राइंगल चैप्टर की हेल्प लेने वाले हैं। So in triangle A B C angle 2 is equal to angle 4, कहाँ से पता चला भाई, फ्रॉम 3 से पता चला, ऊपर लिख रखा है, है ना। तो देखिए यहाँ भी बना भी देता हूँ वो ट्राइंगल, ऐसा कुछ था, हमारे पास ये टू है और ये फोर एंगल था, तो ये दोनों एंगल इक्वल हैं, तो दो के अपोजिट साइड कौन सी होगी, बी सी, और चार के अपोजिट साइड कौन सी होगी, ए बी होगी, है ना। तो यानी कि ये दोनों साइड भी आपस में क्या हुई, इक्वल हो गई। तो यहाँ रेफरेंस क्या लिखेंगे, sides opposite to equal angles of a triangle are equal, कि भाई एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल की इक्वल एंगल हैं, तो उनके जो अपोजिट साइड होंगी ना वो भी क्या होंगी आपस में, इक्वल हो जाएंगी, राइट। सो देयरफॉर अब हम बोल सकते हैं, या we know that करके पहले मेंशन कर देते हैं, we know that if two adjacent sides of a parallelogram are equal, then it is a rhombus, right? It मतलब Parallelogram की बात चल रही है, तो हम बोल सकते हैं therefore A B C D क्या बन गया, is a Rhombus, है ना। देखो हमें सेकंड में यही तो दिखाना था, ठीक है। तो ये था अपना क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सेवन्थ क्वेश्चन, वो भी कुछ ना कुछ ऐसा ही है। उसमें ये बोला गया है, हालांकि इसका अपोजिट लग रहा है, कि भाई ए बी सी डी एक Rhombus है, ठीक है। इस बार हमें गिवन में क्या है, Rhombus दे रखा है, तो हमें प्रूव क्या करना है, सो that जो Diagonal ए सी है वो ए को तो कर ही रही है बाइसेक्ट, साथ साथ वो सी को भी बाइसेक्ट कर रही है, और जो बी डी Diagonal होगी वो एंगल बी और एंगल डी दोनों को बाइसेक्ट करेगी। चलिए तो दिखाते हैं, यही है बस, इसका कोई फिगर नहीं गिवन है। तो देखिए हमें क्या गिवन है, एक Rhombus गिवन है, तो एक Rhombus से बना लेते हैं, ठीक है। पहले हम ये प्रूव कर देते हैं कि भाई जो ए सी Diagonal है ना वो एंगल ए को भी बाइसेक्ट कर रही है, मान लीजिए वन और टू एंगल इक्वल है, है ना, नाम दे दिया हमने, और सी को भी बाइसेक्ट कर रही है, यानी कि हमें थ्री और फोर को भी इक्वल दिखाना है। तो गिवन और टू प्रूव पहले लिख देता हूँ कि क्या क्या है। हमें बस इतना ही गिवन है कि भाई ए बी सी डी क्या है, इज़ अ Rhombus, ठीक है, Rhombus है। अब हमें प्रूव क्या करना है, टू प्रूव एक कंडीशन तो पहले ये है कि भाई A C bisects angle A as well as angle C. तो इसका मतलब क्या होगा, या हम इसको प्रूव कैसे करेंगे, वो चीज़ हम दैट इज़ में लिख देते हैं। इसको हम प्रूव करेंगे कि भाई वन और टू को इक्वल दिखा दें तो एंगल ए बाइसेक्ट हो जाएगा, थ्री और फोर को इक्वल दिखा दें तो एंगल सी बाइसेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सेकंड में हमें क्या दिखाना है कि जो बी डी है, क्या है बी डी, वो किसको बाइसेक्ट कर रहा है, bisects angle B as well as angle D. That is, इसका क्या मतलब है कि यहाँ पर जो दो Angles बनेंगे, ठीक है, यहाँ मान लीजिए हमने उसको दे दिया फाइव एंड सिक्स और इसको बोल देते हैं सेवन एंड एट। तो हमें पाँच और छः को इक्वल दिखाना है और सात और आठ को, हाँ वैसे सात और आठ को इक्वल दिखाना है। ठीक है, तो ये काम हमें प्रूव करना है। तो पहले हम फर्स्ट ए सी Diagonal को लेकर चलते हैं। तो ऐसा करते हैं, उससे रिलेटेड जो फिगर है वो अलग ही बना लेते हैं। ठीक है, क्योंकि अब दो अलग-अलग सिचुएशंस जो है वो मिक्स हो गई इसमें, तो एक बार में हम एक Diagonal पर काम कर लेंगे। देखिए हमें वन टू थ्री और फोर, वन को टू के, थ्री को और फोर के इक्वल दिखाना है। तो देखिए करने कैसे वाले हैं पहले उस चीज़ को समझ लेते हैं, क्योंकि Rhombus है तो ये ए बी और बी सी इक्वल होने वाली है, ये इक्वल हैं तो उनके अपोजिट जो Angles होंगे वो अपोजिट एंगल भी इक्वल होंगे। ठीक है, दो और चार इक्वल आ गए। फिर हम दिखाएंगे भाई डी सी और ए बी आपस में क्या है, पैरेलल हैं, क्योंकि Rhombus है तो पैरेलल भी होंगी, तो अल्टरनेट की वजह से दो तीन के इक्वल हो जाएगा। सेम इसी तरह से ये दोनों भी पैरेलल हैं, ए सी ट्रांसवर्सल है तो वन अल्टरनेट से चार के इक्वल हो जाएगा। तो घुमा फिरा के फिर से हमारे पास तीन इक्वेशंस बनने वाली हैं। तो जैसा काम हम ए सी पर करने वाले हैं बिल्कुल एग्जैक्ट सेम काम हम बी डी पर भी करेंगे। तो वो सेकंड पार्ट मैं आपके लिए ही छोड़ूंगा। तो देखिए फर्स्ट पार्ट कैसे करना है, पहले हम काम कर लेते हैं इन ट्राइंगल ए बी सी। ठीक है, देखिए हमें ये पता है भाई ए बी और बी सी आपस में इक्वल है, क्यों, साइड्स ऑफ Rhombus की वजह से इक्वल है। अब दो साइड इक्वल हैं तो उनके अपोजिट Angles कैसे होंगे, इक्वल होंगे। तो ए बी के अपोजिट एंगल कौन है, एंगल फोर, और बी सी के अपोजिट एंगल टू, तो ये दोनों इक्वल होंगे, इसको वन बोल देते हैं। और क्यों होंगे वो लिख देते हैं भाई Angles, देखिए ऊपर जो हमने रेफरेंस दिया था ना, एंगल से साइड इक्वल दिखाई थी, तो यहाँ साइड आ गई थी और यहाँ Angles आ गए थे, तो इस बार रिप्लेस हो जाएंगे, Angles इधर आ जाएगा और साइड इधर चली जाएगी, बस इतना फ़र्क है। तो देखिए वही चीज़ें लिखने वाले हैं, Angles opposite to equal sides of a triangle are equal, है ना, तो इसको हमने वन बोल दिया। अब हम लेके चलते हैं नाउ या सिंस से स्टार्ट कर लेते हैं। Since A B C D is a rhombus, right, therefore A B is parallel to C D, है ना, पैरेलल होगा, Rhombus की साइड है। एंड ए सी यहाँ पर क्या काम कर रहा है, इज ए ट्रांसवर्सल, वो ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है। देयरफॉर एंगल टू और एंगल थ्री आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। कैसे, बाय अल्टरनेट इंटीरियर Angles की वजह से, है ना। ऑल्सो अब क्योंकि ये Rhombus है तो ए डी और बी सी भी तो पैरेलल होंगे, और इसमें भी ट्रांसवर्सल कौन है, A C, A C is a transversal, right. अब ये ट्रांसवर्सल है तो यहाँ पर अल्टरनेट एंगल कौन होंगे, वन और फोर। सो एंगल वन किसके इक्वल आ गया, एंगल फोर के, इसको थ्री बोल लेते हैं। यहाँ भी reference by alternate interior angle की वजह से आ गया, है ना। अब ये देखिए फ्रॉम वन टू एंड थ्री से हमारे पास वही इक्वलिटी आ गई एंड थ्री। देखिए वन फोर के इक्वल है, लेकिन फोर किसी टू के इक्वल है और टू किसी थ्री के इक्वल है, ये तो एक रिलेशन बन गई, यानी कि एंगल वन टू के इक्वल हो गया, टू थ्री के इक्वल हो गया, थ्री फोर के इक्वल हो गया, फोर वन के भी इक्वल है, है ना। तो ये सारे के सारे आपस में क्या आ गए, इक्वल आ गए। अब ये इक्वल हैं तो इनमें से वन टू को आपस में अलग लेके चलें तो देखिए इन दोनों की रिलेशन आ गई। That means कि एंगल ए क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है। हमें देखो यही तो दिखाना था, है ना। तो इसको हम अलग अलग दिखा देते हैं भाई, एंगल वन एंगल टू के इक्वल है एंड एंगल थ्री एंगल फोर के इक्वल है। तो हम बोल सकते हैं that is कि भाई जो ए सी है वो क्या कर रही है, बाइसेक्ट कर रही है, bisects angle A as well as angle C. Clear है? तो जब आपको बी डी Diagonal पर काम करना होगा तो देखिए आप अब क्या करेंगे, मान लीजिए बी डी Diagonal पर आपको काम करना है, फिर से एक फिगर बना लेते हैं और इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो यहाँ Angles बन रहे हैं पाँच छः सात आठ, ऐसे नाम दे दिया हमने। तो अब आप क्या करोगे, इस ट्रायंगल को लेकर चल पड़ो, ठीक है। इस बारे में इसको सिर्फ समझा रहा हूँ <clears throat> डायरेक्ट वे में। तो देखिए इस ट्रायंगल को लेकर चल रहे हैं तो भाई ये opposite side, sorry adjacent side ये कैसी हो गई, ये इक्वल है क्योंकि Rhombus की साइड है, तो ये साइड इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल क्या हो गए, वो भी इक्वल हो गए, यानी कि एंगल फाइव किसके इक्वल आ गया, एंगल सेवन के इक्वल आ गया। फिर हम कहेंगे कि भाई देखो अब हमारे पास ये साइड इसके पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल का काम कर रहा है, है ना। तो सात एंगल किसके इक्वल आ गया, छः के इक्वल आ गया, है ना। फिर हम कहेंगे कि भाई देखो ये दोनों भी पैरेलल हैं और ये ट्रैक ट्रांसवर्सल है, तो यानी कि आठ और पाँच ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, अल्टरनेट से इक्वल हो जाएंगे, यानी कि पाँच किसके इक्वल आ गया, आठ के। तो देखो पाँच सात के इक्वल है और सात किसी छः के इक्वल है और पाँच आठ के भी इक्वल है, यानी कि घुमा फिरा के हमारे पास फ्रॉम वन टू थ्री ये तीनों इक्वेशन से फिर से क्या इक्वलिटी आ जाएगी भाई, एंगल फाइव, एंगल सिक्स, एंगल सेवन और एंगल एट, आठों के आठों इक्वल आ गए। अब आठों इक्वल हैं तो इनमें से सेपरेट कर लो भाई, पाँच और छः भी तो आपस में इक्वल होंगे एंड सात और आठ भी आपस में इक्वल होंगे। तो पाँच छः इक्वल होने का मतलब क्या है कि बी डी बी को बाइसेक्ट कर रही है, सात आठ इक्वल होने का क्या मतलब है भाई, बी डी डी को बाइसेक्ट कर रही है। यानी कि लिखने का जो तरीका है वो एग्जैक्ट आपका सेम रहेगा, बस वर्डिंग चेंज हो रही है, मतलब लेटर्स चेंज हो रहे हैं बस, है ना। तो ये था आपका कौन सा था, seventh question. Okay, so I hope आपको ये सिक्स और सेवन बिल्कुल सेम टाइप के क्वेश्चन थे, इस वजह से इनको एक साथ करवाया है, ये समझ आए होंगे। So please click the like button and share the video with your classmate, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो please subscribe the channel. Thank you.